हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आप सभी दोस्तों को बताएंगे कि आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में किस प्रकार से भोजपुरी Bolbam का poster full H D quality में बनाएंगे। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही चुका है कि आज मैं सेम वही पोस्टर आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बनाना सिखाऊंगा। यदि आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में ही मिलेगा घंटी का बटन, उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड किए जाने वाले सभी लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। सो गाइज, मैं हूं राहुल और आप लोग देख रहे हैं मेरा YouTube channel technical R N G. सबसे पहले हमें फ्रेंड्स अपने मोबाइल फ़ोन में Pixellab application को ओपन करना होगा। Pixellab application open करते ही आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले लेफ्ट साइड में जो है डिलीट के आइकन पर टैप करके इस न्यू टेक्स्ट को डिलीट कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको जो है अपने बैकग्राउंड को ऐड करने के लिए यहाँ राइट साइड में थ्री डॉट पे टैप करना है, यूज इमेज फ्रॉम गैलरी पे टैप कर देना है। उसके बाद आप अपने उस बैकग्राउंड को जहाँ पर भी रखे हैं यहाँ से चूज कर लेना है। सो फ्रेंड्स, हमारे पास कुछ इस तरीके का बैकग्राउंड है तो हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमें जो है थोड़ा सा इसमें चेंजिंग भी करना है तो हम थोड़ा सा इसमें चेंजिंग कर देते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, हम थोड़ा सा चेंजिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे चेंजिंग भी कर सकते हैं, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। उसके बाद फ्रेंड्स हमें जो है यहाँ पे प्लस के चिन्ह पे टैप करना है। उसके बाद न्यू टेक्स्ट को ऐड कर लेना है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, हम न्यू टेक्स्ट को ऐड कर चुके हैं। न्यू टेक्स्ट को ऐड करने के बाद यहाँ पे जो है हमें डबल टैप करना है। अब यहाँ पे हमें अपने जो एल्बम पोस्टर का नाम यहाँ पे देना है, उसका यूनिकोड यहाँ पे जो है पेस्ट कर देना है। कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे जो है यूनिकोड पेस्ट कर देते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग, हम जो है एडजस्ट कर चुके हैं। अब आपको ए वाले ऑप्शन पे जाना है, नीचे स्क्रॉल करते हुए फॉन्ट वाले ऑप्शन में जाना है। अब आपको माई फॉन्ट्स में जाना है। यहाँ पे जो है आप अपने उस फॉन्ट को ऐड कर लेना है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि हम जो है अपने इस फॉन्ट को अच्छे तरीके से ऐड कर चुके हैं, तो हम यहाँ पे थोड़ा सा जो है यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे अपने हिसाब से। अब आपको नीचे वाला जो है आपको कट कर लेना है। नीचे वाला कट करने के बाद आपको जो है केवल एक ही लाइन यहाँ पे रखना है। अब आपको इसके साइज़ को थोड़ा जो है बढ़ा देना है। जैसा कि यहाँ पे इसके साइज़ को हम जो है पैंसठ कर देते हैं। पैंसठ करने के बाद हम जो है इसी टेक्स्ट को फिर से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद नीचे हम यहाँ पे ला के रखेंगे। अब फिर से इसे कट करके हम अपने दूसरे वर्ड को यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। जैसा कि हम नीचे वाला लाइन जो है कट कर लिए थे। अब फ्रेंड्स हम इसके साइज जो है पैंसठ है दोनों को रखते हैं। अब यहाँ पे फ्रेंड्स हम एक का जो है देख लेते हैं पैंसठ है, अब एक का देख लेते हैं पैंसठ, दोनों का पैंसठ है। तो फ्रेंड्स हम जो है इसे सत्तर कर देते हैं। सत्तर करने के बाद इसे हम पैंसठ रहने देंगे। कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे कर लेते हैं फ्रेंड्स।
कुछ।
जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे हम जो है थोड़ा एडजस्ट कर चुके हैं। अब आप लोग भी अपने मन मुताबिक यहाँ पे जो है एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इसे ऐसे ही छोड़ देना है फ्रेंड्स। अब आपको अपने जो ऊपर वाला वर्ड है इसके जो है कलर को आपको चेंज कर देना है कुछ इस तरीके से। ग्रेडियंट कलर सेलेक्ट करने के बाद आपको फ्रेंड्स एक तरफ जो है ब्लैक शैडो की तरह जो है चूज करना है। जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं सेम यही कलर आपको चूज करना है। दूसरे तरफ आपको जो है रेड टाइप का जो है कुछ भी चूज कर लेना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारे पास ये वाला कलर है तो हम ये वाला चूज कर लेते हैं। उसके बाद अब आप लोग देख पा रहे हैं हमारा जो ये कलर है सिलेक्ट हो चुका है कुछ इस तरीके से। अब आपको फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ नहीं करना है, नीचे स्क्रॉल करते हुए चले जाना है स्ट्रोक के ऑप्शन पे, स्ट्रोक को इनेबल कर देना है। स्ट्रोक को इनेबल करने के बाद आपको यहाँ पर व्हाइट स्ट्रोक को देना है। अब आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे जो है आपका व्हाइट स्ट्रोक इनेबल होने के बाद अट्रैक्टिव लग रहा है फ्रेंड्स देखने में। बट यहाँ पे थोड़ा हम जो है लाइटन कलर देते हैं। यहाँ पे जो हम कलर को ऐड किए हुए हैं अपने फॉन्ट में ये जो है थोड़ा कम ठीक दिख रहा है, इसलिए फ्रेंड्स हम जो है थोड़ा लाइटन कलर यहाँ पे दे देंगे। उसके बाद फ्रेंड जो नीचे वाला है हम इसके कलर को भी थोड़ा सा ग्रेडियंट ही रखेंगे। अब एक तरफ वाला जो है हम यहाँ पे कुछ इस तरीके से रखेंगे। अब इसे हम ऐसे ही रहने देंगे कुछ इस तरीके से। करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा सा हम कलर चेंजिंग में रखते हैं। अब आप लोग देख पा रहे हैं हमारा जो ये वाला कलर है एडजस्ट हो चुका है अच्छे से, बट ऊपर वाला अभी कलर एडजस्ट नहीं हुआ है। इसके कलर को हम जो है थोड़ा सा इस कलर में करते हैं। अब आप लोग देख पा रहे हैं हमारा जो यहाँ पे टेक्स्ट है एकदम बढ़िया से एडजस्ट हो चुका है फ्रेंड्स। अब हम इसे जो है इन दोनों को लेफ्ट साइड में जो है एडजस्ट कर देते हैं। इन दोनों को आप लोग देख पा रहे हैं हम जो है लेफ्ट साइड में एडजस्ट कर दिए। अब यहाँ पे कुछ नहीं करना फ्रेंड्स, इसे ऐसे ही रहने देना है। अब इन दोनों को जो है हम एक साथ मर्ज कर लेंगे। इन दोनों को एक साथ मर्ज करेंगे, दोनों को सिलेक्ट करना है, थर्ड ऑप्शन पे टैप करना है, ओके कर देना है फ्रेंड्स। ओके करने के बाद अब हम यहाँ पे देख पा रहे हैं थोड़ा सा और भी छोटा कर दिए हैं। अब यहाँ पे एकदम बढ़िया से हमारा जो है एडजस्ट हो चुका है। उसके बाद फ्रेंड्स हमें जो है यहाँ पे फ्रेंड्स नीचे की तरफ गीतकार, संगीतकार और भी जो है डिजाइनर का नाम ऐड करना है। तो हम फिर से न्यू टेक्स्ट को ऐड करेंगे। यहाँ पे न्यू टेक्स्ट ऐड करने के बाद नीचे की तरफ हम जो है हिंदी में टाइप करते हैं गीत। गीत टाइप करने के बाद डैश देंगे। उसके बाद जो है यहाँ पे हम नाम लिख देंगे, जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं कि हम जो है गीतकार का नाम ऐड कर चुके हैं कुछ इस प्रकार से। अब हम फ्रेंड्स यहाँ पे जो है संगीतकार का नाम भी यहाँ पे ऐड कर देंगे नीचे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स हम जो है संगीत टाइप कर देंगे। संगीत टाइप करने के बाद फ्रेंड्स हम जो है यहाँ पे थोड़ा सा डैश दे देंगे। अब यहाँ पे हम जो है संगीत में किसी का भी नाम ऐड कर सकते हैं। अब आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे हम जो है एकदम बढ़िया से एडजस्ट कर चुके हैं। अब आपको यहाँ पे जो है एकदम सही जगह पे ला के रख देना है। अब आप यहाँ पे किसी भी कलर में किसी भी तरीके से जो है कुछ भी कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो है सिंगर का नाम और सिंगर यहाँ पे दोनों को जो है यहाँ पे हमें टाइप करना है। तो हम सबसे पहले सिंगर का फ़ोटो यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स फ़ोटो को ऐड करने के लिए हमें प्लस के चिन्ह पे टैप करना होगा। उसके बाद फ्रॉम गैलरी में टैप करना है। अब हम अपने उस फोल्डर में चले जाएंगे जहाँ पे हम फ़ोटो को जो है ऐड किए हुए हैं। अब आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं हम अपने इस फोटो का जो है बैकग्राउंड रिमूव किए हुए हैं जो कि शिल्पी राज जी का है। तो यहाँ पे हम कुछ इस तरीके से यहाँ पे सेटअप कर देते हैं फ्रेंड्स थोड़ा सा। अब आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हम यहाँ पे जो है सेट कर चुके हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ पे सेट करने के बाद फ्रेंड्स अब हम इसे ऐसे ही रहने देंगे। अब आप लोग देख पा रहे हैं हमारा जो यहाँ पे पोस्टर का फ़ोटो है एकदम बढ़िया से एडजस्ट हो चुका है। तो हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स। अब हम लेयर वाले ऑप्शन में जाएंगे, इनके फ़ोटो को लॉक कर देंगे फ्रेंड्स। जो गीतकार और संगीतकार का नाम यहाँ पे लिखा गया है तो हम इसे थोड़ा सा छोटा कर देंगे। अब आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं ये छोटा हो चुका है। अब हम यहाँ पे इन्हें भी छोटा कर देंगे कुछ इस प्रकार से करके फ्रेंड्स हम इन दोनों को छोटा कर देंगे। छोटा करने के बाद फ्रेंड्स हम एक एक करके यहाँ नीचे ला के ऐड कर देंगे, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। छोटा करने के बाद हम एक एक करके नीचे की तरफ रख दिए हैं। अब हम जो है सिंगर का नाम भी ऊपर में टाइप कर देंगे। अब फ्रेंड्स हमें फिर से न्यू टेक्स्ट को ऐड करने के लिए यहाँ इस वाले ऑप्शन में जाना है, न्यू टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे हमें जो है इस न्यू टेक्स्ट को रिमूव कर देना है। यहाँ से न्यू टेक्स्ट को रिमूव करने के बाद फ्रेंड्स हम जो है हिंदी में पहले तो स्वर टाइप कर देंगे। स्वर टाइप करने के बाद यहाँ पे जो है हम स्पेस देने के बाद सिंगर का नाम टाइप कर देंगे। सिंगर का नाम टाइप करने के बाद डन पे ओके करेंगे, उसके बाद ओके कर देंगे। अब आप लोग देख पा रहे हैं फ्रेंड्स हमारा जो यहाँ पे पोस्टर का नाम है एडजस्ट हो चुका है। तो हम यहाँ पे जो है थोड़ा सा पोजीशन वाले ऑप्शन में जाएंगे। अब हमें कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें सिर्फ और सिर्फ कलर में जाना है। अब कलर में जाने के बाद हम जो है यहाँ पे किसी भी कलर में इनके नाम को कर सकते हैं।
या फिर हम जो है वाइट में ही रखते हैं फ्रेंड्स। अब नीचे की तरफ जाएंगे बी वाले ऑप्शन में, अब हम इसे बोल्ड कर देंगे। अब आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे जो हमारा फॉन्ट है एकदम अट्रैक्टिव लग रहा है, जो poster है ये भी। यदि आप बोल्ड नहीं करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स बोल्ड मत कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे ऐसे भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। सो गाइज यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं हमारा जो है एकदम बढ़िया से एडजस्ट हो चुका है। और यहाँ पे जो है प्रेजेंटेशन का नाम होता है, किसी भी फिल्म्स का नाम होता है या शांति फिल्म्स प्रेजेंट्स या ऐसे करके लिखा होता है, तो उसे भी हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। ऐड करने के लिए फ्रेंड्स आपको प्लस के चिन्ह पे टैप करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है। फ्रॉम गैलरी में जाने के बाद हम जहाँ पे अपने उस स्टिकर को रखे हुए हैं डायरेक्ट वहाँ पे चले जाते हैं फ्रेंड। जैसा कि हम अपने Pixellab में रखे हुए हैं, हम Pixellab में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करते हुए चले जाएंगे उस जहाँ पे हम रखे हुए हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं हमारे पास ये वाला स्टिकर हम बना के रखे हुए हैं पहले से ही, तो यहाँ पे हम एक तरफ लगा देंगे कुछ इस तरीके से। हम लेफ़्ट साइड में या राइट साइड में किसी भी साइड में लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। या फिर आप चाहें तो किसी भी साइड में लगाएं, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी कष्ट नहीं होगा फ्रेंड्स। अब हम आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे हम जो है इसे ऐड करने के बाद फिर से हम अपने उस स्टिकर को ऐड कर लेंगे जो यहाँ पे बोलबम सॉन्ग लिखा होता है स्टिकर पे। तो हम उस स्टिकर को ऐड करने के लिए फिर से प्लस के चिन्ह पे टैप करेंगे, फ्रॉम गैलरी में चले जाएंगे। फ्रॉम गैलरी में जाने के बाद हम अपने उस ऑप्शन में चले जाएंगे जहाँ पे हम अपने उन सभी स्टिकर्स को रखे हुए हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे है, तो हम कुछ इस तरीके से सावन हिट सैड सॉन्ग, तो हम इस वाले स्टिकर को यहाँ पे ले आके रख देंगे। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से सावन हिट सैड सॉन्ग का जो स्टिकर है हम यहाँ पे लगा देंगे, या कहीं पर भी इसे एडजस्ट करके लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स। इसे यहाँ पे लगाने के बाद ऐसे ही रहने देंगे। अब आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा जो poster बन के तैयार हो चुका है। या फिर फ्रेंड्स हम इसे नहीं भी लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, या यदि आप चाहते हैं तो ही लगाएं, नहीं यदि आपको कोई दिक्कत होता है इसे लगाने से तो आप ना लगाएं। सो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं हमारे यहाँ पे पूरा poster बनके तैयार हो चुका है। I hope कि यह वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। यदि यह वीडियो आपको थोड़ा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में ही मिलेगा घंटे का बटन, उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड किए जाने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। सो गाइज इसके Plp file को डाउनलोड करने के लिए आप हमारी इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप डायरेक्ट हमारी इस Plp file को डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छे से डिजाइन कर सकते हैं।